गुरुवार को तड़के सुभे बैली पार थाना शेतर के हरया गाउन नौसर के पास गीडा की तरफ से आ रही UP 32NF 8092 नंबर के DCM ट्रक का टायर अचानक खट गया जिससे ट्रक अनियंद्रित होकर पलट गया ट्रक को पलटता देख सामने से आ रही लिटर फ्लावर स्कूल की बस नंबर UP 53BT2112 का ड्राइवर समझदारी दिखाते हुए बस को बचाओ में सड़क के किनारे उतार दिया बस ड्राइवर की सूज बूस से बड़ा हाथसा होने से टल गया अफरा तफरी में ड्राइवर और बस कंडेक्टर समेथ एक बच्चे को मामली चोट आई जेने प्राथमी उपचार के बाद अभी बावगों को सौप दिया गया है मिली जानकारी के अनुसाल बस में लगभग 35 स्कूली बच्ची और स्कूल टीचर सवार थे मौके पर पहुँचे पहली पार थाना प्रभारी द्वारे स्कूल बस पर लिखे नंबर की माध्यम से विद्याले प्रबंदक को घटना की जानकारी दी गई घटना के संबन में परतिष दर्शीयों ने कहा अगर प्रबंदक की पहीया बश्त विए ट्रेक भी पलड़ गया है अगर दस का नंबर नोट कर लेना आई जल्दी एक तेरे गड़िया भरल लाग तो अगर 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 प्रबंदक का लेकन के शुप अगर आई ने बड़ाई विए भजड़ में विए जा इस से जड़ प्रबंदकी ने में हमें आई यजव घिएगित बड़े हैं जो जो एना हम जो आरी में एक जोडे एक हो गली है पार प्रप्ट नेख एक है एक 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 हो दो एक हो एक हाई इस जोिए नेख ज एक हो लाई कि यह बस तरगा रहा है थी तो त्रॉक भट गया उटार फटने से गाड़ी परट गई बायाज़ाट में आ गयी यह बस दार स्कूल की तरफ वह फटने के वजह सी इस पर टक्रागी है तक्राने क वादें उपस आले आ गई में 35-45 की तेरी बच्चे थे और हल्का फुलका चूटे आई जाड़ी बाएं से मलवा जारे दुसका टायर फट गिया राइट साइड वाले जो जाड़ी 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 फ्लावर स्कूल की उस पर टाच होगी लाक बग पैंते शालिज सबर में पूरा भरी हुइच apresent की नार्मा थद वेश्चों की तो कि भॉजा जाड़ी आज शवाद रिगून में प्रम profit लेटीन में वालमस की फटीन साटें अला जाड़ी जाड़ी बशाड़ी है झाल